How to fix Gmail Sync Now Not Working on Android problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका जो सिंक नाउ का फीचर है वो यहाँ पर काम नहीं करे आपके मोबाइल पे, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों होता क्या है कि आप जीमेल को सिंक करने जाते हैं लेकिन काम नहीं करते यहाँ पर, क्योंकि दोस्तों आप जो है जीमेल को यूज़ करें आपके एंड्रॉयड डिवाइस पर, एंड्रॉयड डिवाइस पर आपको मिलते हैं जीमेल का एप्लीकेशन, तो प्रॉब्लम आते हैं आपके एप्लीकेशन पे, तो उसके वजह से हमारा जो जीमेल है, जीमेल का जो सिंकिंग है वो स्टक हो जाते हैं। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें और दोस्तों आपका जो यहाँ पर सिंक प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों किस वजह से यहाँ पर सिंक जो है नहीं हो पाते, मैं आपको उसका रीज़न भी एक बताने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के भी शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ दोस्तों bell icon को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना होगा, तो हमें दोस्तों ये चेक करना है कि हमारा जो जीमेल है, ठीक है, उसका एप्लीकेशन अपडेट वर्जन का है या नहीं है। तो आपको उसके लिए प्ले स्टोर पर ही जाना होगा, क्योंकि दोस्तों प्ले स्टोर पर ही आपको जीमेल का एप्लीकेशन मिलने वाला है। तो यहाँ जाके दोस्तों आप टाइप करें जीमेल, अपडेट अवेलेबल है तो अपडेट कर दीजिएगा। अपडेट करने के बाद दोस्तों आप जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर। उसके बाद दोस्तों आपको सिंकिंग नाउ का ऑप्शन यहाँ पर मिलते हैं अकाउंट एंड सिंक पर। तो ये हो गया दोस्तों आपका सिंक नाउ. यदि ये काम नहीं करते हैं तो दोस्तों आपका जीमेल जो है सिंक नहीं होगा। ठीक है, तो दोस्तों मैं आपको इसका एक रीज़न भी बता देता हूँ, वो है बैटरी एंड परफॉर्मेंस पे जाके आपको चेक करना है। यदि दोस्तों आपका बैटरी सेवर ऑन है तो सिंक नाउ यहाँ पर नहीं होगा, वो स्टॉक हो जाते हैं। ठीक है, तो बैटरी सेवर को ऑफ करें, उसके बाद जाइए अकाउंट एंड सिंक पर और सिंक नाउ यहाँ पर इसको टैप कर दीजिए। आपका ऑटो सिंक डेटा जो है उसको भी ऑन कर दीजिए। ठीक है, ऑटो सिंक डेटा। उसके बाद दोस्तों सब कुछ सिंक हो जाएगा, आपका प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो बस ये सॉल्यूशन आप करके देखिए, इससे फिक्स होता है प्रॉब्लम तो ठीक है, नहीं होते तो ऐप्स पर जाइए, उसके बाद मैनेज ऐप पर, मैनेज ऐप इंस्टॉल है या तो फिर ऐप मैनेजर करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो एक बार सेटिंग को रीसेट करके देखिए। ठीक है, तो आइए दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पर वेट करते हैं और उसके बाद हमें सेटिंग सर्च करना होगा, क्योंकि दोस्तों ये जो सेटिंग है वो काम नहीं कर रहा है, उसके वजह से हमें सर्च करना है सेटिंग और उसके बाद जाके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और दोस्तों और भी सॉल्यूशन है तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों फ़िलहाल तो और भी ज़्यादा टाइम ले रहा है ये, तो कम से कम एक मिनट में तो ओपन हो जाना चाहिए, लेकिन आ, ये ओपन नहीं हो पा रहा है, तो थोड़ा सा हम और वेट करके देखते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर जो है ओपन हो चुका है हमारा मैनेज ऐप। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर जाना है नीचे, सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद इसको फोर्स स्टॉप करना है। फोर्स स्टॉप करने के बाद इसका डेटा को क्लियर अप कर देना है। क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके कर दीजिए। उसके बाद सिंपली ऐप परमिशन पर जाके देखिए परमिशंस वगैरह है या नहीं है, और उसके बाद आप यहाँ पर बैक कर लीजिए। ठीक है, परमिशंस है तो इनेबल कीजिए, नहीं है तो छोड़ दीजिए। उसके बाद दोस्तों आप दोबारा से मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर ले। मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद अकाउंट सिंक पर जाए और यहाँ जाने के बाद सिंक नाउ इनेबल करें। उसके बाद दोस्तों प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा, सिंक भी हो जाएगा आपका अकाउंट्स। और साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर मोबाइल सॉफ्टवेयर को भी अपडेट कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए। तो अबाउट फ़ोन पर जाए, मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कर ले और उसके बाद दोस्तों प्रॉब्लम आपका फिक्स हो जाएगा, आपका सिम सिंक काम कर जाएगा। तो बस दोस्तों यही सब सॉल्यूशंस आपको फॉलो करना है, उसके बाद सिंक नाउ यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.